करनाल में अपराध पर अंकुश लगाने के लिए पुलिस चौकस नजर आ रही है। पुलिस ने अपराधियों की धरपकड़ के लिए नाकों और गश्त की संख्या भी बढ़ा दी है। पुलिस द्वारा किसी भी जगह अपराध होने की सूचना मिलने पर भी त्वरित कार्यवाही करने का प्रयास किया जा रहा है। इसी कड़ी में करनाल पुलिस की CIA 2 team ने चैन स्नैचिंग की वारदातों में संलिप्त अंतर्राज्यीय गैंग के 2 स्नैचरों को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की है। बता दें कि पुलिस टीम ने आरोपी नरेश कुमार निवासी सहारनपुर को सहारनपुर से गिरफ्तार किया है। आरोपी को अदालत में पेश कर 5 दिन का रिमांड हासिल किया गया। रिमांड के दौरान जांच में खुलासा हुआ कि आरोपी नरेश द्वारा अपने दूसरे साथी लक्ष्मण निवासी गांव अलाउद्दीनपुर के साथ मिलकर करनाल जिला में चैन स्नैचिंग का कुल 4 वारदातों को अंजाम दिया गया, जिस बिना पर दूसरे आरोपी लक्ष्मण को मेरठ रोड नजदीक मंगलोरा से गिरफ्तार कर लिया गया। जांच के दौरान पाया गया कि आरोपी आमतौर पर महिलाओं को निशाना बनाते थे। आरोपी घर के बाहर गले में चैन डाली खड़ी महिलाओं से किसी का झूठा नाम व पता पूछने के बहाने बातों में उलझाकर उनके गले से चैन छीनकर मोटरसाइकिल पर सवार होकर फरार हो जाते थे। पूछताछ में आरोपितों से कई अन्य वारदातों का भी खुलासा हुआ है। सभी वारदातों को आरोपी नरेश कुमार व लक्ष्मण द्वारा अंजाम दिया गया था। आरोपियों के कब्जे से एक सोने की चैन व वारदात में इस्तेमाल मोटरसाइकिल को पुलिस द्वारा बरामद कर लिया गया है। जांच के दौरान यह भी खुलासा हुआ कि आरोपी नरेश द्वारा अकेले जिला पानीपत में 6 व अंबाला में चैन स्नैचिंग की एक वारदात को अंजाम दिया गया। इन मामलों में आरोपी नरेश कुमार गिरफ्तार हो चुका था और जमानत पर बाहर चल रहा था, लेकिन कोर्ट में तारीख पेशी पर न जाने के कारण बैल जंपर हो चुका था और पानीपत न्यायालय द्वारा भगोड़ा घोषित किया गया था। जांच के दौरान यह भी खुलासा हुआ कि दोनों आरोपियों द्वारा अलग अलग राज्यों में करीब 40-40 चैन स्नैचिंग की वारदातों को अंजाम दिया जा चुका है, जिसमें हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, चंडीगढ़ व कर्नाटक का बेंगलुरु शामिल है। पुलिस अब रिमांड के दौरान आरोपियों से गहनता से पूछताछ करेगी, साथ ही वारदात में छीने गए सामान को बरामद किया जाएगा।
CIA 2 की टीम को एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल हुई है, जो अंतर्राष्ट्रीय चैन स्नैचिंग गिरोह के दो आरोपियों को काबू किया गया है और जिसमें उन्होंने करनाल जिले की 4 वारदातों का खुलासा किया और जो कि आरोपी मोस्टली उत्तर प्रदेश, पंजाब, कर्नाटका, दिल्ली और बेंगलोर से भी काफ़ी वारदातें को इन्होंने अंजाम दिया है। और जो आरोपी है नरेश कुमार जिला पानीपत से और अम्बाड़ा से कोर्ट से भगोड़ा भी है और अन्य कई वारदातों में पुलिस से पीओ भी है। जो कि जब इनसे गहनता से पूछताछ की है तो करीब उन्होंने बताया कि 2013 से ये चैन स्नैचिंग की वारदातों को अंजाम दे चुके हैं। और जो आरोपी इसमें नरेश कुमार है, वो सिर्फ अब तक एक बार ही गिरफ्तार हुआ और दूसरा आरोपी जो लक्ष्मण है वो आज तक चैन स्नैचिंग की वारदातों कम से कम 6 साल से अंजाम दे रहा और कभी गिरफ्तार ही नहीं हुआ। जो कि आरोपियों ने खुद ये बताया कि उन्हें खुद भी इतनी वारदातों का अंजाम दिया कि उन्हें खुद भी याद नहीं है कि उन्होंने कहाँ, किस ज़िले में और कहाँ पर, उस जगह पर कहाँ वारदात को अंजाम दिया है। और तकरीबन तकरीबन इन दोनों आरोपियों ने 40-40 वारदात चैन स्नैचिंग की वारदातों को अंजाम दिया।
अलग अलग राज्यों में वारदातों को अंजाम दिया इन्होंने।
बिल्कुल, इन्होंने दिल्ली में, पंजाब में, कर्नाटक में, उत्तर प्रदेश में और हरियाणा में चैन स्नैचिंग की वारदातों को अंजाम दिया है।
कहाँ से पकड़े गए हैं?
जो कि हमने नरेश कुमार को यूपी पुलिस के सहयोग से गिरफ्तार किया था और 19 तारीख को 5 दिन के पुलिस रिमांड, प्रोडक्शन वारंट पर लेकर 5 दिन के पुलिस रिमांड पर लिया। और जो उसका साथी है लक्ष्मण, उसको हमने करनाल से ही मंगलोरा के पास से गिरफ्तार किया था।
सर पहले भी कोई आरोप है?
बिल्कुल, इन्होंने जो हमने इसको 5 दिन के पुलिस रिमांड पर लिया। दौरान रिमांड नरेश कुमार से और लक्ष्मण से जब गहनता से पूछताछ की तो उन्होंने बताया कि नरेश के ऊपर जिला पानीपत के 6 मुकदमे और अम्बाला के एक मुकदमे स्नैचिंग के हैं, जो कि एक बार पकड़ने के बाद दोबारा कोर्ट से पीओ है।
क्या क्या बरामद किया गया अभी तक?
अभी इनको हमने एक चैन और एक जो वारदात में प्रयोग मोटरसाइकिल बरामद किया है।
सर क्या उम्र और कहाँ के रहने वाले हैं?
ये जो नरेश कुमार है ये गांव मस्तगढ़ झिंझाना का रहने वाला है और जो लक्ष्मण है वो गांव अलाउद्दीनपुर थाना झिंझाना, दोनों ही उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं।
तो रिमांड पर लिया गया सर इनको?
बिल्कुल, जो कि हमारा जो नरेश कुमार था वो ऑलरेडी 5 दिन के पुलिस रिमांड पर था, आज उसको दोबारा से पुलिस रिमांड पर लिया जाएगा और जो उसका साथी है लक्ष्मण, उसको कल गिरफ्तार किया है, कोर्ट में पेश करके दोबारा से रिमांड।
कितना बड़ा गैंग माना जा रहा है जी?
कोई और साथी वगैरह भी हैं सर इनके? कोई और साथी वगैरह, टीम वगैरह, गैंग वगैरह?
बिल्कुल, इनके और भी दौरान पूछताछ बात सामने आई कि इनके और भी साथी हैं।
सर, आपने बताया कि इतनी वारदातों को ये अंजाम दे चुके लेकिन कभी गिरफ्तार नहीं हुए, तो किन लोगों की सपोर्ट इनको रही?
नहीं, सपोर्ट किन्हीं लोगों की नहीं रही। इनका ये क्या करते हैं, जैसे कि इन्होंने पंजाब में कोई वारदात को अंजाम देना है, ये वहीं पर किराए का कमरा लेके रहने लग जाते हैं। गांव में बिल्कुल ही कभी कभी क्या महीने में 6 महीने में ये वहाँ दौरा लगाते हैं और इसलिए जो इनका एड्रेस है वहाँ पर जो पुलिस ने कई बार रेड किया और जो यहाँ ये नहीं मिले हैं।
सर जो 40-40 वारदातें हैं वो दोनों की अलग अलग हैं, टोटल दोनों की 40 वारदातें हैं।
ऐसे इन्होंने दोनों ने भी काफ़ी वारदातों का अंजाम दिया और करीब करीब इनकी अलग अलग से 30-30 35-35 वारदातें इनकी अलग अलग।
मतलब साथ में मिलकर करते थे, अलग अलग भी करते थे?
इनका एक पूरा गैंग है, कभी दो किसी के साथ मिलकर, कभी दो किसी के साथ मिलकर वारदात को अंजाम देते हैं।
सर, अब ये कैसे कैसे पकड़ में आए अब ये?
तो कोई पहले भी अरेस्ट हुआ है सर?
हमारी कुंजपुरे की एक वारदात थी जो हमने सीसीटीवी फुटेज में उस वारदात को देखा और इसको आइडेंटिफाई किया। आइडेंटिफाई होने के बाद हमने यूपी पुलिस के साथ हमने उनके साथ कम्युनिकेट किया और यूपी पुलिस के सहयोग से एक आरोपी को गिरफ्तार किया और वहाँ से इसको हमने करनाल कोर्ट से पुलिस रिमांड पर लिया और फिर उसके बाद इसने अपने साथी का दौरान रिमांड खुलासा और फिर इसके साथी को गिरफ्तार किया गया।
सर किस तरह की स्नैचिंग करते थे ये सर?
करनाल जिले
जो इनका मोडस ऑपरेंडी है, ये जाके पहले बेल बजाते हैं और जब भी कोई घर की लेडीज़ बाहर निकलती है उसे एड्रेस पूछते हैं किसी भी अननोन पर्सन का, और जब वो एड्रेस बताने लगते हैं तो उसकी चैन स्नैच करके भाग जाते हैं। या फिर बाजार में दिन के समय में कोई लेडीज अकेली जा रही है तो उससे भी चैन स्नैचिंग की वारदात को अंजाम।
पहले कोई गिरफ्तार वगैरह भी हुआ हुआ है किसी और केस में, कोई और मामला वगैरह?
बिल्कुल, नरेश है जो पहले पानीपत में गिरफ्तार हुआ था, लेकिन गिरफ्तार होने के बाद वो कोर्ट से पीओ हो गया।
और क्या कार्रवाई की जा रही है आगे जी?
अब इनसे गहनता से पूछताछ की जाएगी और वारदातों में खुलासा होने की भी संभावना है।
सर, करनाल जिले की कितनी वारदातों को अंजाम दिया उन्होंने?
करनाल जिले की 2019 में इन्होंने 4 वारदातों को अंजाम दिया।
ठीक।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.